आम आदमी पार्टी की सरकार पंजाब में आई है और उसका असर हर्याने पर पड़ रहा है और ये असर की वज़य क्या है ये असर क्यों पड़ रहा है असर पड़ना जरूरी है क्योंकि आम आदमी पार्टी की जो पंजाब में सरकार आई है आम आदमी पार्टी ने सब्सक्राइब बेज़े हैं जनताने हाम आद्वी पार्टी के और ये बड़ी जीत है सायद पंजाब के इतियास में पहली बार किसी पार्टी को इतना बहुमत मिला है और उस बहुमत का असर हर्याना पर इसलिए होना लाजमी है क्योंकि हर्याना और पंजाब पहले एक थे और बहुत सारी जो कल्चर है बहुत सारी संस्क्रिती है हर्याना पंजाब की एक ही है तो उसका असर यहां भी पढ़ना लाजमी है वो असर क्यों पढ़ रहा है और हर्याने में ये असर कितना लंबे समय तक चलेगा क्या आम आदमी पार्टी की जो ये हवा है क्या ये सत्त में हर्याना में आमादमी की पार्टी की सरकार के रूप में बदल पाएगी बहुत सारे सवाल है इस समय हमारे भी जो चुके हैं और उसी ग्यान का पैदा हम अपने दर्सकों को भी दिलवाना चाहेंगे और हम पूछेंगे कि आम आद्वी पार्टी की हरियाना में यह हवा क्यों बह रही है क्या पंजाब का मातर असर है या इसकी वजात क्या है और इन वजातों को लेकर के हम डक्टर रामजिलाल जी से स्वाल जवाब करेंगे आप भी सुनियेगा और इससे पहले कि डक्टर रामजिलाल से मैं आपको मिलवाँ मेरी आप से अपील रहेगे कि आप हमारी ख़बर को सस्क्राइब भी कीजिए लाइक भी कीजिए ताकि जो इस तरह की जो सूचनाई हैं ख़बरे हैं हम आप तक पहुचाते हैं हमारी ताकत और बड़े डक्टर रामजिलाल जी जन तहलका पर सबसे पहले आपका स्वागत जन तहलका के दर्सकों को नमस्कार आज हम निर्वल जी के साथ हर्याना की राजिंती के बदलते रुख पर विशार प्रेक्ट करेंगे और उमीद करते हैं कि यह विशार आपको पसंद आएंगे जब हम हर्याना की बात करते हैं हर्याना दिल्ली और पंजाब के वीच में है हर्याना पुत्र केजरिवाल मुख्य मंत्री हैं आप पार्टी के और पंजाब में जिस किसम की अभूत पर विजय आम पार्टी ने प्राप्त की है जन्समर्थन प्राप्त किया है उसका ज्यादा प्रभाव हमें आने वड़े समय में हर्याना की राज्की में पड़तावा दिखायत देता है और इसकी विधान सावा में भी गूझ उठी है मैं आपको बता दूं कि दादा गोतम जो विधायक हैं वह उन्होंने सपस्टूप से कहा है मैं वह सब दोराना नहीं चाहता लेकिन उन्हों सपस्टूप से कहा कि यदि आप सुद्रों गे नहीं तो हर्याना में भी आम आदमी पार्टी के जो लाला जी केजरी वाल है वह आप लोगों को रगड़ देंगे यह नहीं वह रगड़ने वाली जो भासा है उस पर तम बाद में जाएंगे हम जानना यह चाह रहे हैं कि सबसे पहले डक्टर अमजलाल जी आप बहुत सारा ग्यान रखते हैं राजनेती का सबसे पहले तो पंजाब है पंजाब में आम आ अगर हम देखें एलेक्शनल जीतना और आंदोलन या जलूस में भीड कठी करना या मीटिंग के अंदर भीड कठी करना यह तो तमसा होता रहता है लेकिन आम यह देखा गया है इन चिनाव में कि भीड जो है वोटों में गनोर्ट नहीं है पंजाब के अंदर अगर हम तो पंजाब के अंदर किसान अंदोलन के इतना प्रभाव था इतना प्रभाव था किसान के इतने एक्टिव थे कि उन्होंने कानून आने से पूरों ही अध्यादेशों के बाद आप लोगों के हमने उस समय चर्चा भी की थी अध्यादेशों के बाद अंदोलन प्लाण हम कर दिया और यहां तक अमरीसर की जेल के दरवाजे पर छे साल की लड़की जो है वो जेल जाने के लिए जार दिया पंद्रासों को खाली करा लिया गया परचार किया गया और राष्ट्रिय राजनती में बदलाव भी आया चेतना भी बढ़ी लेकिन उसके बावजूद भी प लेकिन ना तो धूम का सर वाज चुनाव में ना गूंजिका हुआ फिर वहां असर किस चीज का पड़ गया यह बता हुआ अब इसके कई कारण हो सकते हैं मोटा तोर पर मैं यह कहूंगा कि परिवर्तन प्रकृर्दी का नियम है यह बहुत महत्तों बात है आज से 10 साल पहल पहले थी वह धिरे धिरे बदल रही है और बदलने भी चाहिए लेकिन यह जो बदलाव कि आप बात कर रहे हैं यह बतलाव तो फिर जो दूसरी दल थे उन पर विए अच्छे अच्याव के देश में राज जो है बारतिया जंता पार्टी का पंजाब की आम बात कर रहे हैं वहां पंजाब में यह पाउं पसार रही थी भार्तिय जंदावाटी कहीं दलों से गड़वंदन करके सप्टा में भी आई है बदलाव यदि कॉंग्रेस पार्टी को वह सरकार थी तो फिर जो अकाली दल है अकाली दल बादल फिर वह सप्टा में आजाने चाहिए थे वह उन लेकिन किसी को तो नहीं चुना और सत्ता में एक जी गवर भी बदलाव भी किया था मुख्या मंद्री का चेहरा भी बदला था असर तो कहीं भी नहीं पुड़ा है हाम आदमी पार्टी को कैसे देखे यहां अगर हम लंबा ना खैंशते हुए चोटी बात यह है कि अकाली और बाजबा काफी लंबे समय तक महां पावर में रहे वो वाहरन के बाद कांगर्स पार्टी की सरकार बनी कांगर्स पार्टी की सरकार जह है उसका जनेतरी तो था और मेंदर सिंग ने किया। और मेंदर सिंग के प्रती लोगों की पंजाब के ये भावना थी कि कहीं अंदर से जो अकालियों के करफ्षन के खलाफ चानवीन करनी चाहिए थी चीफ निस्ट्रोस में चूप हुए ऐसा प्रती तो होता है कि जैसे बाहर से तो एक दूसरे खलाफ लड़ते रहे लेकिन आंत्रिक गटवन्ज है वो नज़राया कि ना तुम मुझे छेड़ ना मैं तेरे को छेड़ूँगा लेकिन जनता ने तो छेड़ दिया जनता ने छेड़ा इसलिए कि जनता को जो आप बात कह रहें लग गया यह दोनों तो मिले हुए फिर अल्टिनेट क्या है यानि लोगों को विकलप चाहिए था और वह विकलप आम आदमी पार्टी के रूप में लोगों को वहां मिल गया और सायद इसलिए वहां परचंड जीत हुई और उस परचंड जीत का हर्याना में असर क्यों पढ़ रहा कि मैं यह भी जरूना चाहरहे हमारे दरस्ति जानना चाहते है आके क्र आद्धी चलती है जुड़ा में पिदा हो कि वह जरूरूरा हुए हो गेश्ट से भी चलती है हवायं भी चलती है और अधियाना पर पटाइक होता है पंजाब पर यह चनावी आंधि जो थी लाजमी तौर पर हरियाना पर असर डाले की कारण है उसके क्योंकि हर्याना के जो प्रंप्रा का दल हैं हम सबसे पहले कांगरस को ले ले आपने पहले भ होता है हो तो कारण वैसरों में समय कारण था कांग्रस-पार्टी का हरियाणा में इस महें इसलिगे होना कि तो कांग्रस-पार्टी है तो की थी कि ऐल द॑ दल के वे वे सकी यह होता है कि चीफ मिनिस्टर का जो स्वाया है चाया है वो होता है लेडर आफ पोजिशन अगर चीफ मिनिस्टर अड़ता है तो लेडर आफ पोजिशन जेने वो चीफ मिनिस्टर बनता है लेकिन अफसोस की बात यह है कि कांग्रस पार्टी ने 2014 और उसके बाद जो 2019 का लोक सभा चनाव और अपना हरियाना के चनाव से हार के कोई सबक नहीं सीखे क्योंकि कांगर्स पार्टी जो है आम आदमी इस चीज से कांगर्स का समर्थक उने के बावजुद्वी इस चीज से परिशान होता है कि कोई हुड़ा गुरूप है कोई विश्णोई गुरूप है कोई जहना किरंगरूप है और लोगों को इन गुरूपों के बीच में कोई आसा की किरंदिखाई नहीं देदी किरंजरूर है जरूर है लेकिन अध्यक्स तो कुमारी सेलजा है आप कमांडर यह नहीं जो है हर्यानम कॉंग्रेस के कमांडर लेकिन कमांडर का इतना परवाव नजर नहीं आया कि हाँ मैं सेलजा को अच्छी पढ़ी लिखी विद्वान नेता मानता हूं लेकिन अफसोस की बात है कि उसने अध्यक्स बनने के बाद जो कांग्रेस के संग्ठन को मजबूत करना चाहिए था गौं से लेकर बंचकुला तक वह पुरूनताया फेल रही है और अगर अगर अधा परिवरतन प्रकृति का नियम है परंपरागत मत दाता ही जो है बहुत बड़ा मत दाता होता है परतेक देश में लेकिन वो टूट रहे हैं और जब तक सिंक्टन नहीं बने अम आदमी तक पूंच नहीं होगी अभी पता लगा है कि मेंम्बर बना रहे हैं हैं अब यह उपर से लादे हुए निता होते हैं इंका तो पर परफ़ाव नहीं होता यि और जंता में जब तक प्रभाव नहीं होगा जनता उसके साथ नहीं लगेगी ऐसे हलात देख रहे हैं पंजाब में भी देखें हैं अब हर्याने में भी वही हम बात करें आम आदमी पार्टी की हवा क्यों बैरी है अब वा हवा का डाक साब से जानना चाहेंगे आखिर ये एक चीज़ मैं आप दर्सकों बीच में जो आपको समझाना चाहा हूँ मैं जहां तक मेरी राजनेतिक समझ है वो जो सत्ता सीन पार्टी होती है उसके परती लोगों का गुसा होता गुसा इस बात के लिए कि जो वैदे किये जाते हैं और जो लोगों के बीच में जाकर के तरह तरह के से नराज हो त्वर जो जाते हैं तो फिर वो मुडते हैं जो उसरी तरफ भी मुडते हैं जैसा कि हर्याना में हो रहा है हर्याना में यदि बात करें हम इस समय तो हर्याना में इस समय जो भारतिय जनता पार्टी है वो जजपा के साथ सांजी सरकार उन्सकी चल रही है और यहाँ यदि भारतिय जनता पार्टी और जजपा का कोई विकल्प हो सकता है तो गुटबंदी का सिकार है तो कोन बचता है इसके बाद हर्याना में विवक पुरिस के पास एक अवसर था और वो अवसर आखिर क्यों जंता को पसंद नहीं आ रहा है कि जब एक परिवार वह अलग अलग टुकडों में बंट जाए तो वहां त्रक्की नहीं हो सकती है यही काहल कागर्स का है अब माल लीजिए मैं अगर उटा गुर्प को जोईन कर लेता हूं तो चार गुर्प जो हैं वो नराज हो जाएंगे और ऐसे बहुत से विद्वानों ने बिरोक्रेट्स ने कांगर्स पार्टी को जोईन किया रिटार्मेंट के बाद लेकिन उनका कही नाम तक नहीं आता है कारण क्या है क्योंकि अगर वो एक गुरूप का मना जाता है तो बाकि जो चार गुरूप है वो उसका वुरुद करते हैं तो यह देखे हमें इस बात का कोई नहीं है कि कौन जीतता है कोन हारता हमारा अपना विचार है और विचार यह है कि हमें तो लेकिन यह आम आदमी पार्टी के परती जो लोकों का रुजहान बढ़ रहा है इसको लोग पसंद कर रहे हैं यह जो मजूदा सरकार है से निराश है क्या मान रहे हैंब देखे जो सिस्टम होता है वर्तवान सिस्टम व्यवस्था और व्यवस्था में जब तक आर्थिक सुधार नहीं होंगे विवस्ता में जब तक करप्शन की दीमक लगी रहेगी है अब हर रोज गुटाड़े हम माल लीजिए आप कहते हैं जी मुख्यमंत्री बहुत इमानदार आदमी है लेकिन अगर मुख्यमंत्री की इमानदारी के चत्तर चाया में लाजमी तोर पर जितने तैसिल्दार पटवारी कानुगो और अन्याधारी करप्शन में फंसे हैं उनके उपर मकदमा तो चलाए जाए उनकी संपतियों को उनके रिष्टेदार परिवार भाई बतिजा बेटा और पत्नी की संपतियों को जबत करके जेल के अंदर डाल देना चाहिए लेकिन लहजा सक्त भी होना चाहिए अपने दर्स को एक चीज़ बता दे हर्याने के मुख्यामंतरी करनाल से विदायक भी है और करनाल से जिस समय पर्थम बार ये चुने थे तो चुने के दोरान जो लोगों से वैदे कर रहे थे मैं आपको याद दिलाना चाहता ह की कुरिनाल में हमें याद है वह बाते इं जब मुख्य मंत्री जी आम व्यक्ति होते थे विधायक बननेके बाद मुख्यमंतिरी बने लेकिन उस समय जब ship la तो बातें पर मोग रूप से उठाते थे मैं दर्सकों आपको याद दिला दूँ एक तो यह जो हमारे नजदी कलपना चावला मेडिकल कॉलिज है इसका बड़ा सोर हुआ बड़ा बड़े इसके लिए संघर्स भी हुए बड़े अंदोलन भी हुए दूसरा तस्रीलों की बा रेफएर सेंटर के रूप में पिछले सासालों में यही हो रहा या कोई लोगों को उप्चारन नहीं दूसरा तैसिलों की बात छोई ती जितनी तैसिले हैं तैसिलों में बरस्टा चार बहुत हो रहे, खुल्याम बरस्टा चार है रिस्पत, भोरी है लेकिन कुछ हालात सायद मुख्यमंत्री ने बदलने चाहे हैं लेकिन ये दो तिन गठनाई जैसे नक्साब ने बताया उनको डाकू तक के संग्या दिया अधिकारियों को यहां का करनाल का तैसिलदार पकड़ा गया है करनाल का डीडी भी पकड़ा गया जिन पर रिस्पत के बीच में रुकी हुई है दो को पकड़ा गया बाकी मगरमच तो भी बाकी है लेकिन ये बड़े-बड़े मगरमच बाकी है अपना कहां बिना साय के काम नहीं हो सकता है क्या यह लोगों की नराजगी यह आम आदमी पार्टी की तरफ मोट रही है यह जो लोगों की प्राटीज है वहें कांगरस युक्त भी होगी और बाजपा युक्त भी होगी क्योंकि बाजपा को छोड़कर लोग आएंगे इसलिए आम तोर पर धरना है कि जैसे गंगा में गदा नाने के बाद गय नहीं हो सकता यह कांगरस और बाजपा से गए जो लोग है पुराने बढ़ाया कि नए जो भी जाएंगे जुरूई नहीं के अंदर वहां जाकर यह बहुत हो रहा हर्याना में पंजाब का जो आम आदमी पार्टी की सरकार बनने का उसका परभाव यहां दिख भी रहा हम जिससे बात करते हैं तो आमादमी पार्टी की बात चलती है लेकिन यह आमादम पार्टी की बात कितनी देर चलेगी जराय यह जानना चाहेंगे यह कुछ जैसे कहते हैं को नया नया साधी ब्याँ होता है नहीं कोई सामान लेता नहीं कोई चीज लेता उसका चाओ कुछ दिन तो रहता है क्या यह क्या अभी तो चनाव मेरे खाल में बचते हैं अरियाना मेविदान सवा के उन चुनाओं तक इसी तरह की हवा का जो रुख है वो रह पाएगा या और वियांदी बन पाएगी या बीच में रुख पाएगी आप क्या मानते हैं कि सोच क्या देखें जो सत्ता बक्स है कि उसके विरुद्ध सत्ता विरुधी इलेक्ट्रोनिक मेडिया के लिदर काम करते हैं अगर वो यह काम नहीं करते हैं नहीं कर रहे हैं विकाओ है टिकाओ नहीं है बिल्कुल इजाम है अख़बारों में रो जाता है दलाल है सत्ता के आप देजिये मुझे कोई दिक्त मिलिए नहीं कि लेकिन लेकिन ने इन सब्सक्राइब नहीं किया लेकिन हिंदूस्तान के जंता जानती है कि सत्ता के दलाल कौन कौन है राष्टिये मीडिया में जदा है और लोकल मीडिया में कम है और उन्होंने सत्ता की दिला ले करके डेमोक्रिसी को रहन करने का परियास किया जो के बहुत खतरनाक ट्रेंड है यह यह बात आपकी मान ली जाए तो फिर तो यह रूख बाजबा की तरफ मोड़ देना च करेगी मीडिया को मिला करेगी तो उसका असर जहना लाज्मी पतवार हम भी तो पंजाब कि अनम मान क्या लेकर अगर काा रूक पाए अगर कांग्रस पार्टी के पास अभी मौका है अगर ये लिम्टिड समय में मैंने दो मेंने कंदर अपना सुधार करें संक्ठन बनाएं और चनाव के जरिए नेताओं को चुने स्थान काओं के स्थर से लेकर और राष्ट्रे स्थर तक उपर से लादावा नहीं होना चाहिए चाहें पार्टी टूट जाएं वह लगा जहां बजी जाएं लेकिन निखार होना उसमें जरूरी है दूसरी बात अब इनलों को भी अपना सुहर करना चाहिए तथा बारतिय जन्ता पार्टी जो है इसको भी हम यह कहेंगे के भाईया हवावाई मत करो आप हिंदू मुस्लिम का जो जो दूस परचार बार बार किया जा रहा है उसको बंद करो क्योंकि इस समाज में द्वेश भावना बोट तो बार यानि हर्याना में भी भारतिय जन्ता पार्टि को अपनी आपनी सोच बढ़ने में बदलाओ करने की जिरूरत बिल्कुल बदलाओ की जुरूरत है आखर में आप आप से चीज़ जाना चाहेंगे कि आम आदमी पार्टी पर हवा की बात हम लोग कर रहे हैं तो आम आद लोग हैं वो जो वो उम्मिदय पाले जनता पाले बैठी है उन पर वो खराओ रहेंगे तो देखे कोई नेता यह दिमेक सबाल बीच में और जोड़ू है यदि यह भी दूसरी पार्टियों की तरह इनका भी वही रवाया रहा तो फिर जनता के सोच कहां रहे हैं देखे ऐसा है भगत सिंग कि गौव पैत्री गौव में जाके सबत ग्रहन की है और मैं यह पढ़ रहा था अभी जब इनने वह उत ग्रहन की और उसके बाद भार्जवाले भी भागे एक तो भगत सिंग को कैश करनी चेस्टा करें उसकी फिलोसफी भी कैश कर ले ना भगत सिंग ने कह अगर केशरीवाल का बंदा मान आ गया और चन्नी चनों हार गया कोई फरक नहीं पड़ेगा जब तक आरतिक व्यवस्था को नहीं बदलते और पूंजीवादी व्यवस्था नव पूंजीवाद अडानी अम्बानी का जो हिंदुस्तान की इकनोमी के उपर अठैक है उसको केशरीवाल अगर नहीं रोखता तो मैं यह कहूंगा कि यह भी उन्हीं का बीटीम का सदस्य है अब कौन किसका सदस्य है यह दर्स को यह निरिना तो आप करेंगे लेकिन हमारा मक्सद यह था कि आम आदमी पाल्टी की जो जनता में हवा चल रही है यह हवा कितनी कि क्या रुकेगी या और तेज होगी हम इन सवालों को लेकर के रमजिलाल से आपके साथ बाचीत करा रहे थे रमजिलाल जी ने बड़े सुल्जेवे सब्द भी कहे तीके सब्द भी कहे और कई संगीन अरूप भी जड़ती है यह ने दो आप ने करना है लेकिन इस समय जो इन बाचीत का लबो लबाब निकला है कि आम आदमी पार्टी की हर्याना में हवा के तेन परमुक करन हमने इस बाचीत से समझे हैं नमबर एक तो लोगों को जो सत्ता में बैठी हुई पार्टी है उन पर विश्वास उठने लगा है क्योंकि जिन उमीदों के साथ उनको सत कंगरिस्पार्टी भी गुटों लग जाता है को इस से अच्छा विकलब दूसरा देखा जाये कि पंजाब में आदमी पार्टी की तरफ लोगों का रुजशान बढ़ रहा है और ये रुजहान तब तक और बढ़ेगा जब तक लोगों का विश्वास आम आदमी पार्टी पर रहेगा आम आदमी पार्टी के नेताओं को भी सतरक नहना पड़ेगा सजग रहना पड़ेगा और ये सोचना पड़ेगा कि वो कहीं इस हवा में कई गंदे कचरे को ना ले लें जिसकी वज़े से उनकी छवी खराब हो जाए तो बहुत सारे सवाल और बहुत सारी उमिदें और बहुत सारी कांगसाओं के बीच हम आपको छोड़ रहे हैं आप अपने विचार कमेंट बॉक्स में जरूर दीजेगा कि ये हवा मादमी पार्टी के आगे बढ़ेगी या भारतिय जनता पार्टी और जेजेपी अपने अंदर को सुधार कर पाएगी जनता की उमίदों पर खरा उतरने में कहीं उनको कोई जनता को आसा के किरन दिखा पाएगी या फिर कांग्रेस पार्टी उन सब बातों को भुला करके जब जनता में उनकी च्छवी जा रही है और कहीं एक जुटता का परदर्सन कर पाएगी यह बहुत सारे सवाल है इनी सवालों के साथ मैं अपने से होगी पंकज के साथ इस समय करनाल से MS में रमला